हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब। स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल Commerce Wale पे। और आज इस वीडियो में हम देखेंगे कि अगर आप इनकम टैक्स के पोर्टल पे Rectification का रिक्वेस्ट डालना चाहते हैं या फिर अपना रिटर्न को रीप्रोसेस करवाना चाहते हैं तो उसका रिक्वेस्ट आपको कैसे सबमिट करना है। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन प्रेस कीजिए। बेल आइकन प्रेस करने के बाद आपको ऑल पे क्लिक करना है ताकि मैं जब भी वीडियोस को अपलोड करूँ तो उसके नोटिफिकेशंस आपको मिल सके और आप ऐसी ही वीडियो से अपडेटेड रह सकें। तो आइए स्टार्ट करते हैं। तो पहले आपको लॉगिन कर लेना है अपना। लॉगिन करने के बाद आपको सर्विसेज में आना है। सर्विसेज में आपको Rectification का ऑप्शन दिख जाएगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करेंगे, जो जैसा आपको पेज सामने दिख रहा है वैसा ओपन हो जाएगा और आपको यहाँ पे न्यू रिक्वेस्ट का ऑप्शन दिखेगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप न्यू रिक्वेस्ट का पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे आपको आपका पैन नंबर दिख जाएगा। उसके बाद आपको यहाँ पे असेसमेंट ईयर आपको सेलेक्ट करना है, कौन से असेसमेंट ईयर का आप रीप्रोसेस करवाना चाहते हैं। फिलहाल फॉर एग्जांपल आप 21-22 का रीप्रोसेस करवाना चाहते हैं तो आपको 21-22 सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ पे कुछ नोट है जो आपको क्लियरली रीड कर लेना है। ये नोट क्या कहता है मैं आपको रीड करके बता देता हूँ। Rectification is available only for orders passed by CPC under section 143(1 read with section 154 of the Income Tax Act 1961 and not for the order passed by assessing officer including appeals, uh, appellate orders. User will be able to submit all the rectification request type other than tax credit mismatch. That means कि आप किसी भी Rectification request को और सबमिट कर सकते हैं अगर वो other than tax credit mismatch है। I hope आपको ये समझ में आ गया होगा। अभी हमने यहाँ पे असेसमेंट ईयर सेलेक्ट कर लिया, हम कंटिन्यू पे क्लिक कर देंगे। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो आपको दो ऑप्शन देखने को मिल जाता है। पहला रीप्रोसेस द रिटर्न एंड दूसरा रिटर्न डेटा करेक्शन ऑफलाइन। अभी हम समझेंगे रीप्रोसेस रिटर्न हम कब कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पर रीड करके आपको बता देता हूँ। It is advisable to select this option if you have furnished true and correct particulars in the return of income and CPC has not considered the same during the processing. That means आपने सारी चीज़ें प्रॉपरली डाली हुई थी, अपना टैक्स क्रेडिट भी प्रॉपरली डाला हुआ था, अपना इनकम भी प्रॉपरली शो किया हुआ है, फिर भी जो इनकम टैक्स डिपार्टमेंट है या फिर सीपीसी है उन्होंने प्रॉपरली उसे कंसीडर नहीं किया है, तो आप रीप्रोसेस रिटर्न का ऑप्शन यहाँ पे आपको मिल जाता है, इस पर आपको क्लिक कर देना है और सबमिट कर देना है। दूसरा ऑप्शन आता है रिटर्न डेटा करेक्शन ऑफलाइन। अब that means आपको अपना डेटा करेक्ट करना है, मतलब ऑफलाइन बनाना है डेटा को और यहाँ पे अपलोड करना है। अभी हम आप कैसे कर सकते हैं, यहाँ पे क्या चीज़ें लिखी हुई हैं। Please re enter all the entries in the schedule. That means जो भी शेड्यूल है आपके उसमें आपको री एंटर करना है सारी एंट्रीज को। All the corrected entries as well as remaining entries mention in the ITR. मतलब जितनी भी करेक्टेड एंट्रीज है वो आपको करनी है और कोई एंट्रीज आपसे छूट गई थी तो वो एंट्री भी आपको डालनी है जो कि ITR में बेसिकली छोड़ दिया था आपने।
फिर बोलता है make the necessary correction in the data, आपको सारे करेक्शंस करने हैं। एंड ये करेक्शन करते वक्त वाइल डूइंग द करेक्शन, ये वाला लाइन इंपॉर्टेंट है, make sure not to declare any new source of income और declare additional deduction. That means कि आप जो भी करेक्शन करेंगे उस करेक्शन करते वक्त आपको कोई भी नया सोर्स ऑफ इनकम नहीं शो करना है और कोई भी एडिशनल डिडक्शन आपको नहीं शो करना है। दैट मीन्स कोई गलतियां हुई हैं आपसे, वो गलतियों को आप करेक्ट कीजिए। करेक्ट करने के बाद आप जो है, अ, रिटर्न डेटा करेक्शन ऑफलाइन वाला ऑप्शन यूज करके अपना रिटर्न रीप्रोसेस के लिए डाल सकते हैं या फिर Rectification कर सकते हैं। आई होप आपको ये समझ में आ गया होगा। रीप्रोसेस रिटर्न के लिए बेसिकली आपको क्लिक करना है इस पर। जैसे आप यहाँ पे एरो पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे सबमिट का ऑप्शन आ जाएगा, आपको सबमिट पे क्लिक करना है और रीप्रोसेस रिटर्न के लिए अप्लाई कर देना है। आई होप आपको समझ में आ गया होगा कि आपको कैसे करना है। वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए और अगर आप चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। Thank you for watching and all the best.